हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई फोब सभी लोग इदम अच्छे होंगे और प्रिप्रेशन भी अच्छी तरीके से कर रहे होंगे दोस्तों आज हम लोग जा रहे हैं फर्मासुटकल बायो टेकनोलोजी एक टियू का प्रिविएस एर कोस्चेन पेपर 2021-25 का जो बैक पेपर कंडेक्ट कराया गया था उसी पेपर को एकदम आसान तरीके से हम रुख जा रहे हैं डिसकस करने तो लेक्चर को ध्यान से देखना और वीडियो को एक एक पॉइंट देखना क्योंकि बहुत इंपॉटन होने वाला ये लेक्चर आज की लेक्चर में हम लोग जानेंगे कि इस सब्जेक्ट में आप लोग के हर एक यूनिट में कहां कहां से कैसे कैसे कोस्चन बनते हैं जैसे सेक्शन ए में दो नंबर के कैसे कोस्चन बनते हैं सेक्शन बी में कैसे कोस्चन बनते हैं और सेक्शन से में किस तरीके से कोस् question paper 2021 22 का तो चलिए ध्यान से देखते हैं सबसे पहले देखेंगे section A का section A हमारा दो number का होटा है total 10 question होते हैं जो कि हमारा 20 number का total होता है और सभी question को करना यहाँ पर क्या होता है जरूरी होता है ठीक तो चलिए देखते हैं सबसे पहला question हमारा क्या है दोस्तों what is genetic engineering अब genetic engineering क्या है सभी question का answer आप लोगों को description box में एक link दिया गया है वहाँ पर सभी question का answer आप लोग को मिल जाएगा बस वहाँ पर आप लोग जा के click कर देना वहाँ पर सभी answer आप लोग को यहाँ पर DNA कट कर दिया जाता है यहाँ पर कट कर दिया जाता है अब दोनों को आपस में जोड़ता है अब कट करने का काम कौन करता है कट करने का काम restriction इंडो नुकलियेज करता है और उसको जोडने का काम कौन करता है जोडने का काम हमारा करता है DNA Ligage इसके बारे बहुत ही आसान तरीके से मैंने बताया है और जाकि वहाँ पर description box में link दिया गया उसमें देख लेना पूरा total समझ में आ जाएगा किस तरीके से आप लोग को एक्जाम में लिखना है ठीक अगले question की बात करते हैं cloning vector क्या होता है और इनके ग्यामपल क्या होते है MHC क्या होते है MHC का full farm क्या होता है अगर आप लोग को description box वाला link देख लेंगे वहाँ पर समझ में आ जाएगा अगर आप लोग को पता MHC का full farm क्या होता है तो comment box में ज़रूर बताना अगला question देखिए what are different type of immunoglobulins that are found inside human and autoclave autoclave के बारे में लिखना है फिर अगला question हमारा plasma substitute with the proper example पूरे example के साथ इसका पहला लिखना है कि plasma substitute क्या होते है ठीक उसके बाद definition के बाद इनका लिखना है properly example कि इनके example भी क्या होते है ठीक अब बात करते है section B की section B में हमें 2 question करना है total 3 question इसमें 2 question करना है जो कि दोस्तों हमारा 10-10 number कराता है और ये भी हमारा section B 20 number का total होता है तो इन में से 2 question जो एकदम अच्छे तरीके से आप लोग को याद है वही question को आप लोग को solve करना चाहिए ठीक तो दीके सबसे पहला question क्या पूचा है discuss the microbial production पहले लिखना है आप लोग को की production कैसे हुआ microbial enzyme का फिर protease क्या है फिर per oxidase क्या है इंडस्ट्रियल में ठीक अगला question क्या है दोस्तों describe in the detailed process polymerase chain reaction and its application polymerase chain reaction को साइट में कभी कभी PCR करके पूच लेता है इसमें confused नहीं होना है PCR अगर करके पूचेगा तो मतलब polymerase chain reaction अगला question क्या है अगला question है enlist the various type of reaction that can be performed using microbial bio transformation and also write down the application ठीक यह होगी हमारा section B का question इसमें से आप लोग को दो question जो एकदम अच्छे तरीके से आए वही दो question solve करना है एक आप लोग को छोड़ देना है ठीक अब बात करते हैं section C की section C हमारा दोस्तों 7 number का होता है 7 number में से हम लोगों को क्या करना है 7 number के question रहते हैं जिसमें से 5 करना है total हमारे 35 number के होते हैं ठीक तो इसमें सबसे पहला question क्या है सबसे पहला question हमारा है देखी explain the working and its application अब बायो सेंसर pharmaceutical industries अब बायो सेंसर क्या होते हैं बायो सेंसर का working क्या होता है बायो सेंसर तो मैंने बताया था दो एट से मिलके बनाए बायो प्लस सेंसर बायो का मतलब हो गया बायो लोजी और सेंसर का मतलब होता है किसी भी डीजीज का पता लगाना किसी भी electronic machine के दौरा है पिकिसी भी चीज के दौरा उसे हम लोग क्या काते हैं बायो सेंसर अब बायो सेंसर के बारे में इससे भी easy तरी की समयने लेक्चर में बताया है और किस तरीके से लिखना है वो भी बता है, अगला कोश्चन क्या है, अगला कोश्चन हमारा है, कि discuss the application of IDNA technology, genetic engineering in the production of hepatic B vaccine, ठीक, अगला कोश्चन क्या है दोस्तों, immunity, ये दो कोश्चन हो गया, immunity क्या होता है, इनके different type कौन कौन से होते हैं, पूरा detail लिखना है, ठीक, write down storage condition and stability of the official vaccines, next question is difference between the western blotting, southern blotting technique, western blotting technique क्या होता है, southern blotting technique क्या होता है, ये दोनों में difference क्या होते हैं, ये लिखना है, next question is discuss the production of gracioflamin using the fermentation, fermentation आप लोग का unit 5 में बहुत ही आसान तरीके से लेक्चर में बताया हूँ, unit 5 का lecture अगर आप लोग देखे होंगे, देख लेना, नई तो प्ल and last in this section, describe the method of collection processing and storage of whole human blood and dried human plasmatic, तो ये next and last section के question है, तो section A में किस तरीके से question बनते हैं, और section B में किस तरीके से कहां कहां से question बनते हैं, और section A में कहां कहां से question बनते हैं, ये आप लोग को दिखा दिया हूँ, अब इन में अगर किसी कोई doubt दोस्तों, तो comment box में जरूर बता द देना, इस सभी question के answer आप लोग को description box में एक link दिया गया है, उस link को click करके सभी answer को आप लोग देख लेना, अगर किसी question में doubt हो, समझ में ना आए, तो comment box में जरूर बताना, तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like, comment, share and subscribe this channel